Good morning student, today we will start read Indian currency coins, okay, बच्चो आज हम जो हमारी Indian currency होती है या coins होते हैं, उनकी बारे भी हम read करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे और समझेगे, ठीके, आप भी जानते होंगे बच्चो, रुपीज और पैसे ये भी आपने भी पढ़े होंगे, देखे होंगे बच्चो, है ना, आ आपको मैं उनकी बारे में समझाती हूं बच्चो, आज हम न्यू टॉपिक कर रहे हैं हमारा Indian currency, okay, Indian currency में जो रुपीज और पैसी, coins जो चलते हैं बच्चो, उसके बारे में बताती हूं, देखो बच्चो ये लिखा है 50, 50, क्या होता है, आप नमबर्स हो जानते हैं आप नमबर्स हो जानते हैं ये के लिखा है 1, 1 रुपीज, यहां लिखा है 2 रुपीज, देखें ना आपने रुपीज बच्चो, पैसे रुपीज आपने भी घर पे देखें हैं हैंना, 5 रुपीज और ये है 10 रुपीज, 10 क्या होता बच्चो, 10, 10 रुपीज, देखो यह लिखा है यह जो दिखा है इसमें गोल सा जो词कोइस बनाए वच्छो इसमें देखी, one or zero लिखा है, one or zero, तो यह बन गया, one zero, ten, और यह उपर वच्छो ऐसे इस तरह से आर बना के इस तरह से रह लिखके इसको आर किया है, तो यह बनाए वच्छोँ, rupees, टिकए, यहgriff aika? आप और नीचे लिखा 10, तो it means 10 rupees, यह कितने का coins है 10 rupees का, ठीक है बच्चो नीचे देखिए next, write the correct value of the given coins यहाँ पर जो यह coin दिया है बच्चो, अब इसको आपको लिखना यह क्या है, यह coin दिखके पैछानो बच्चे से, और आपको इसकी correct value लिखनी है, कि इतनी इसकी value है, जैसे अब यहाँ पे दिखो, आप धियान से दिखेंगे, जैसे उपर भी दिखायाता है, यहाँ लिखा है 1010, क्या लिखा है 1010, और उपर क्या लिखा है rupees, it means यह 10 rupees का coin है, कितने का coin है यह बच्चो, 10 rupees का coin है तो अब आप कहां लिखेंगे 10 rupees यहाँ, इस block में 1010 लिख देंगे यह 1010 है ना बच्चो, तो यहाँ लिखेंगे 1010, 10 rupees यह complete लोगे, बाकी आप सारे फिल छोड़ देंगे, खाली छोड़ देंगे बाकी आप इन सब को, इन में कुछ भी ने करेंगे, आपको केवल इस coins के बारे में बताना, आपको इस coins की value बतानी है, कि coins कितने का है, तो आपने लिख दिया 10, 10 rupees का coin है यह ना बच्चो, देखके पचान रहो ना तो आप coins को, क्यरफुली rupees को देखो, चलिए next आप next page में भी आपको Indian currency बच्चो, notes के बारे में यह तो coins थे हैं, बच्चो 50 पैसे का भी coins होता है, बच्चो इसमें नहीं दिखाया आपको इसमें नहीं दिखाया है, okay 5 rupees का भी coins होता है, okay तो यह चीज़े बागी coins आपको यहाँ पे नहीं बताएं, only 10 rupees का coins दिखाया है, अब हम यहाँ इस page में बच्चो, notes के बारे में पढ़ेंगे, okay Indian currency में जो notes सकते हैं, बच्चो note, आपने देखे होंगे, कागज के बनी होते notes, okay, उसमें हमारे इस तरह से print किया हुआ होता है, notes के अंदर तो हम notes के बारे में steady करते हैं, बच्चो, जैसे यह दिया, देखो green color का note है, green color का note है और इसमें यहाँ, इस side देखो, बीच में भी 5 लिखा है, बच्चो, और इस side भी 5 लिखा है, लिखा है ना, आप numbers बचानी है यह क्या लिखा है, बीच में 5 और यहाँ भी 5, it means 5 रुपेज, यह note कौन सा है, बच्चो, इसके value का है 5 रुपेज, 5 रुपेज का note होता है, अब यहाँ देखें बच्चो, यहाँ पर यह बीच में लिखा 10, यहाँ भी लिखा 10, यहाँ भी लिखा 10, यह 10 रुपेज का note है, यह क्या लिखा है 10, 10 रुपीस का नोटे, इस तरह का होता है, कलर देखें आप, और इसमें अंदर जो नंबर्स लिखें, वो केरफुली देखेंगे, तो आपको पता चल जाएगा है ना, अब यहाँ देखें केरफुली, यहाँ बीच में के लिखा है, टू-जिरो, ट्वेंटी, यहाँ भी ट्वेंटी लिखा है, यहाँ भी ट्वेंटी, और देखो बच्चो, अपने जो इंडियन करण्सी होती है, उसमें किनकी फोटो लगी होती है, गांधी जी की, माहत्मा गांधी जी की है, गांधी जी की फोटो लगी होती है इस तरफ राइट साट पे और बीच में आपको नंबर दिये होते हैं बीच में और इस दौनों साइट कि यह कितने रुपीज का नोट है है ना यहां लिखा है टू जिरू ट्वेंटी इस यह ट्वेंटी रुपीज का नोट है चलिए नेक्स्ट यह देखो इस साट लेफ्ट साट गांधी जी की फोटो बनी है ना गांधी जी मात्मा गांधी जी की और यहां देखो इस तरह भी लिखा है 5050 5050 तो यह नोट कितने का है बच्चो 5050 रुपीज का नेक्स्ट यह देखो बच्चो इस गांधी जी की फोटो है ना इस तरह से और बीच में लिका 10000 तो 10000 रुपीज ये 100 रुपीज का नोट है और यह 200 देखो यह लिखा है 200 यहां लिखा है 800 200 रुपीज का नोट है बच्चो यह 100 रुपीज का और यह 200 रुपीज का अब यहां देखेंगे नीची बच्चो यह नोट देखिए कितने रुपीज का है यह 500 रुपीज का नोट है 500 500 रुपीज का नोट है आप देखते हैं न बच्चो घर में अपनी पेरेंस के पास अब देखें यह 2000 दियें बच्चो यह 1, 2, 3, 3 times 0 आ रहे हैं, और आगे के लिखा है, 2 लिखा है, मतलब यह 2,000 रुपीज का नोट है, हम कैसे काउंट करेंगे, काउंट करो, 1, 10, 100, 1000, it means 2,000 रुपीज का यह नोट है, यह 2,000 रुपीज है, आप कैसे काउंट करोगे, ऐसी करोगे, एक बार पिर सिरिवाज करो, यह यह तो only 1 डिजिट दिया है, यह 5 लिखा है, तो 5 रुपीज है, अब इसको कैसे काउंट करेंगे, 1, 0, 10 होता है, यह आप ऐसे भी बोलते है, 1, 0, 10, तो क्या बन गया, 10 रुपीज, 1, 10, 10, मतलब 20 रुपीज, 1, 10, 50 रुपीज, 5 लिखा है, 5, 0, 50, 1, 10, and 100, it means 1, 0, 0, 100 रु 1, 10, 100, मतलब 5, 0, 0, 500 रुपीज, 1, 10, 100, and 1,000, 2,000 रुपीज, चलिए, नेक्स्ट, यह नोट्स के बारे में बता है, टान रुपीज, देखो बच्चों, इसमें आपको यह करना है, कि मैस्दा करना है, कि मैस्दा करेंसी वगरे दिया है, बच्चों, फोटो दिया है, यह नांबर नेम लिखे है, मतलब आपको इनकी वेलीज लिखी भी है, अब आपको मैच करना है, कि कौ comed 에 है, कि mère कि से वेलीज प्य है, जैसे यह आपको यह जो करन सी दिया है, है नोट दिया है, यह 2 0 20 का है, 20 रुपीज का नोट है, अब यह 20 का लिखा है, यह नोट पर की यह रहा 5 रुपीज, यह लिखा 5 रुपीज, इसको इससे मैच करेंगे, यहां से, ठीके ना, जो एक्स्टा है मैच हो उसको छोड़ते जाना, लेकिन आप जो correct value है, उसे पर ही आप मैच करेंगे, ओके, यह लिखा 50, 50 रुपीज का नोट है, यह लिखा 50, 50 को हम 50, जो लिखा currency value, इससे मैच करेंगे, 10 रुपीज, यह 10 रुपीज, यह लिखा 10, 10 रुपीज, इससे मैच किजी इसको, ओके, इस तरह से हमने currency को, इनकी correct value जो है, इससे मैच किया, चली next बच्चो, आज हमारा next topic भी start करते हम, क्योंकि बच्चो, यह भी बहुत short short topic है है न, चोटी- time, okay, time वाला topic हम समझते हैं बच्चो, आज मैं आपको इसको पहले समझाती हूँ, और उसके बाद आप इसको सीखेंगे और बुद भी करके देखेंगे, okay, time, time means होता है बच्चो, समय, आप जानते हैं न, समय, जो आपन कहते हैं, इतना समय हो गया है न, ऐसे, और time जो आप गड़ी में clock में देखते हैं और wrist watch में देखते हैं आप, है ना, what time, some, ठीके? अब इधर देखे बच्चो, घर में आपने भी box देखी होगी, clock देखी होगी, इस तरह से, दिवार में लगी होती है, इस तरह से clock होती है, वह ना, अब इस clock में देखे बच्चो, ध्यान से द करेंगे 1 से लेके 12 तक नंबर लिखे होते हैं, है ना बच्छो, तो यह हो गया हमारे 12 hours, मतलब आपके एक clock में 12 hours जीरवे होते हैं, मतलब 12 गंटी का समय दिया होता है, तो 1 to 12 numbers लिखे होते हैं, अब इस clock में बच्छो बीच में एक point होता है, बिल्कुल बीच में center में एक point हो इस तरह से टू एरो लगे होते हैं, एक तो बड़ा होता है, एक छोटा होता है, ठीके ना इस तरह से, जो लॉंग हैंड्स होता है बच्छो, यह लॉंग लंबा वाला, जो रेड वाला दिया है, देखो, यह लॉंग हैंड्स होता है बच्छो, यह मिनिट का होता है, क्या हमको minute, time में क्या देखते हैं से minute, minute note करते हैं और बच्चों जो यह short hand होता है यह चोटा वाला, blue वाला, short hand यह हमको hours बताता है, okay यह हमें घंटी का, घंटा जो हमारे कितने घंटे होए, एक गंटा दो घंटा है न, hours जो कितने hours होए तो यह हमें, इससे हमें show होता है, okay, यह जो short hand होता है इससे हमें मालूम चलता है, fine चली read out करेंगी, look at the clock given, यह जो clock दिया इसको हमने देखा जहां से, it has two hands, full stop, इसमें दो हाथ दिया हैं, बच्चों, two hands बने में okay, short hand and long hand देखो, यह first, यह short hand है, blue वाला छोटा सेरो बनावा है, चोटा साथ बनावा है और दूसरा long hand है, यह थोड़ा बड़ा होता है, the short hand shows hours, okay, full stop छोटा जो हाथ होता है बच्चों यह hours, घंटों को बताता है कि कितने घंटे हो गए, time देखते हैं हम बताते हैं ऐसे, कि इतने घंटे हो गए यह hours को काउंट करता है यह जो 1, 2, 3 नमबर जो दिये ना, इसको ठीके, यह hours को घंटों को काउंट करता है the long hand shows minute जो यह लंबा वाला hand होता है बच्चों बड़ा वाला, लंबा वाला long hands होता है, यह arrow जो होता है if the long hand is at 12 end the short hand is at 6 अगर बच्चों, लंबा वाला hand long hand जो है, वो 12 पे arrow इसका कहा है, 12 पे 12 की तरफ दिखा रहा है हमको कहां indicate कर रहा है, 12 पे यह जो arrow बना है, बच्चों, red वाला यह red head, यह long hand है ठीके, तो यह किसकी तरफ दिखा रहा है हमको 1 to 12 पे, देखो यह number लिखा है ना 12, इसकी तरफ हमको शो कर रहा है, है ना, इसका arrow कहा है 12 पे, और short hand का कहा है, बच्चों, देखो 6 पे यह नीचे नमबर क्या लिखा है, 6 लिखा है इसका arrow, यह क्या शो कर रहा है हमको 6 पे किस सेड है, किस सेड बनावा है 6 पे बनावा है, ठीके तो it is 6 o'clock, तो बच्चों इसका मतलब क्या हो गया, कितनी बैच गई है 6, देखो अब ध्यां से बिचो, फिर से मैं बताती हूँ जो हमारा छोटा वाला hand होता है ना, बटा छोटा वाला, the short hand वो जिस number पे लिखा होता है जिस number के तरफ हमको दिखाता है जैसे ये 6 पे दिखा रहे है और जो long hand होता है बच्चों, वो जिस number पे होता है तो बच्चों हम छोटे वाले hand को देखेंगे कि पहले तो इसको देखेंगे, किस पे है यह 6 पे है और long hand किस पे? 12 पे है इसका मतलब क्या होता है बच्छो बताओ इसका मतलब यह होता है कि 600 clock हुआ है मतलब 6 बज गई है कितनी बज़ी है? 6 बज़ी है देखो 6 and 12 मतलब 600 clock मतलब घड़ी में कितनी बज़ी है इस clock में 6 बज़ी है चले next नीची write the correct time in the boxes बच्छो यहाँ पर सारी clocks दिये यह clocks की diagrams बने वे अब आपको नीची यह blue box है बच्छो इसमें आपको लिखके बताना है कि इन clocks में कितनी बज़ी है अब फर्स्ट clock को दिखेंगे हैं फर्स्ट पर दिखो बच्छो शॉट एंड है वो 5 पर है ओकी 5 की तरफ ध्यान दिख रहे हैं इसका arrow की दर है 5 पर ओकी तो शॉट एंड 5 पर होता है और लॉंग एंड कहा है 12 पर 12 पर, it means 5 o'clock मतलब छोटा हाज जो होता है बच्छो जो जिस नमबर पर होता है और बड़ा वाला हैंड जिस नमबर पर बताता है तो हम छोटे वाला हैंड को ध्यान से देखेंगे तो यह 5 की तरफ इंडिकेट कर रहा है लॉंग हैंड 12 पर आ रहा है तो it means कि 5 बज गई है 5 o'clock हो रहा है टाइम क्या हो रहा है 5 मतलब 5 बज गई है तो आप यहां पर क्या लिखेंगे बच्छो यहां आप लिखोगे 5 o'clock ओके यह नमबर 5 लिख दीजिए और आगे लिखा है o'clock मतलब 5 o'clock हो है अब आप यहां आगे इसके आगे 0 भी लिख सकते हैं क्योंकि आपको यह ब्लॉग दिया है 05 मतलब केवल अब अजिस्ट 5 बजा है ओके बिल्कुल डेरेट 5 बने है 5 का टाइम हो रहा है next देखो बच्छो शॉट एंड का है 9 पी long एंड का है 12 पी तो जो चोटा हाथ होता है 9 जिस पे होता है बच्छो वही टाइम बोला जाता है शॉट एंड जिस पे होता है वही नमबर देखेंगे तो आँसे हम अर्भू ही टाइम होता है तो शॉट एंड 9 पे है long end 12 पे it means 9 o'clock क्या बच गया बच्छो 9 बच गई है 9 o'clock तो आप यह 0 लिखिए और यह 9 लिखिए 9 o'clock नेक्स्ट देखें शॉट एंड 7 पे है long end 12 पे है it means 7 o'clock मतलब 7 बच गई है तो आप आगे 0 लगाएंगे बच्छो ठीके और यह 7 o'clock मतलब यह 0 7 लिखा है मतलब 7 बच गई है कि 7 o'clock was 7 बच गई है next short end 3 पे long end 12 पे तो आप यह लिख देगे 0 3 it means 3 o'clock मतलब 3 बच गई next short end 11 पे ध्यान से देखें नमबर तो आप चानते है न बच्छे तो यह 11 पे है और long 12 पे it means 11 o'clock 11 o'clock और यहां देखें बच्छो यहां short end 1 पे है और यह 12 पे long end तो हम क्या बोलेंगे 0 1 1 o'clock कितनी बजी एक बजी है है न 1 o'clock next turn your page next page में भी आपको बच्छो यहां पे सारी clocks दिये वनिये ठीके न यह clocks के डाग्राम है और इस साइड उनकी timings के यहां timing से लिखा है है आपको match करना है match the clock with the correct time आपको clock को इनके correct time जो हो रहा है उसमें match करना है तो आप clock को पहले carefully देखेंगे ठीहां से देखेंगे और जो time इसमें हो रहा है इसमें जो time show कर रहा है वो हमें set match करेंगे फर्स्ट देखेंगे short hand 2 पे है long hand 12 पे है it means 2 o'clock कितनी बच गें बच्चो दो बच गई है 2 o'clock अब कहां लिखा है 2 o'clock इस से इसको match करेंगे इस गड़ी को first को second clock पे देखो बच्चो यहां short hand 4 पे है long hand 12 पे है it means 4 o'clock मतलब 4 बच गई है 4 o'clock का time हो रहा है यह रहा 4 o'clock इसको match कीजिए इससे next short 6 पे है long का है 12 पे it means 6 o'clock कितनी बच गई है बच्चो 6 o'clock यह लिखा उपर 6 o'clock ठीक है इससे इसको match करेंगे next short hand 8 पे है long hand 12 पे मतलब 8 o'clock हो गया है है ना यह लिखा 8 o'clock इससे match कीजिए sorry 600 o'clock वाला बच्चो यहां से match होगा चोड़ी सी mistake होगी इसको आप यहां से match करेंगे फिर से rage कर रहे हैं मैठे बच्चो मैं यह 6 से match करना था ओकी यह 6 o'clock वाला था ना time इसको 6 से match करेंगे हम पुरा इरेज करते ही है इस तरह से ठीक चो अब यह 8 o'clock वाला time है यह इस 8 o'clock से यहां से match होगा चले next next बच्चो दिया है short hand हमारा 10 पे और long hand 12 पे है इट मेंस 10 o'clock मतलब कित्नी बच गई है clock में 10 बच गई है घड़ी में कित्नी बच गई है 10 यह 1010 यहां से match करेंगे next बच्चो देखो बच्चो जब दोनों hands एक ही इस पूर्ब आता है तो मतलब वह उतनी बज़ी है यह एक ही number पे यह जासे देखो short hand भी 12 पे है ऑव the long hand भी 12 पे है bu ends 12 कर डृच्छ। थी सब्सक्रिया है ना 12 को यह इसका मतलब है बच्छू कि 12 वजगी 12 वजगी 12 वजगी 12 को को यह ट्रेक्स को अपध्यां से यह बस को सीह इसे च। यह मेंग में किज दौनो यह इंप। उसे बोला बना होता है, यह होता है, circle. Next, इस थरह से, आमने सामने की. है न भचो, इनकी जो opposite sides होती है, बचो, वो बिलकुल same होती है. जैसे यह दोना opposite sides, same, equal है, दोना opposite side, बिलकुल equal है, same होता है. तो यह होता है, square. यह कौनसा shape खलाता है, बचो, square. देखो फिर से रिपीट करते हूं बच्चो जो बिलकुल गोल ऐसे इस तरह से राउंड बना होता है तो यह होते हैं सरकेल इसको क्या बोलेंगे हैं सरकेल जैसे यह बॉल है फोटबॉल वगरे जो भी बॉल दिखाईए ओके नेक्स बच्चो जिनकी अपोजिट सैट्स बच् जैसे यह डाइस में होता है आप डाइस केलते हैं न बच्चो है न स्रेकल लेडर में डाइस में यह बिलकुल स्क्वाइर सेट की होती है जैसे यह बॉक्स जिया है यह स्क्वाइर सेट है ओके नेक्स देखे बच्चो इसमें बच्चो जिसमें इनकी अपोजिट जो इक्वल होती है, तीनों बिल्कुल एक समान बिल्कुल बराबर होती है, तो ये बनता है बच्चो हमारा ट्राइंगल, इस तरह से ही ट्राइंगल शेप कहलाता है, इस तरह जो शेप बना होता है बच्चो ही कौन सा शेप कहलाता है, ट्राइंगल, जैसे हम आइस क्रीम में दे Rectangle में क्या होता है बच्चो ये जो आमनेस जो हमारी opposite side होती है, ऊपर और नीचे वाली ये दोने equal होती है, बिलकुल सेम होती है और जो left और right side वाली जो हमारी lines होती है, side होती है बच्चो ये दोने equal होती है पर देखना बच्चे एक चीज ध्यान रखना, जो उपर और नीचे वाली जो होती है साइड्स, वो बिलकुल बराबर एक्वाल होती है, लेकिन वो इन से मैच नहीं करती है, इनके बराबर नहीं होती है, लेकिन वो इनके उपर और नीचे वालों के सेम नहीं होती है, इनकी रहने होती ह। जैसे square में क्या होता है बच्छो चारो raw lying side से होती है वो equal उते है शारो opposite sides केम से होती है यह equal होती है लेकिन इसमें ट्व opposite sides यह उपर निच वाली और यह left और right वाली है ना two opposite sets वस बल्कुल equal होती है जैसे यह और यह दोनों बिल्कुल equal हैं, यह बिल्कुल same बराबर होती हैं, और इस side की, left side की, और right side की, यह दोने equal होती हैं, तो यह कहलाता है, बच्चो, इस तरह के जो shape होती है, यह rectangle कहलाता है, क्या होती है बच्चो, यह rectangle होती है, जैसे book हमारे rectangle होती है, यह mobile का shape हमारा, cell phone का shape हमारा कैस होता है rectangle यह rectangle shape के लाग अब ऐसे इसको बच्छो shape को पिछे next next जो page है आपका last वाला page इसमें आपको shape को यहाँ पे जो shape दी है और यहाँ पे objects दी है okay इसे इनको match करने है match the object with correct shape okay यहाँ पे object के picture सी है और यहाँ shapes दी है इनसे इनको match करेंगे बच्छो फर्स रिदिया आपको जैसे फर्स circle shape दिया circle कौन सा object है यह ball वाला इससे इसको match किजी next दिया है box है ना यह square box है square तो देखिए यहाँ पे square कौन सा square shape को किससे करेंगे square box से match करेंगे यह बिल्कुल square है next दिया बच्छो यह shape ट्राइंगल कौन से shape हे यह triangle shape triangle देखिए यह है क्ह Cap ल rok हेना यह triangleज है rectangle rectangle तो rectangle को mobile से यह देखिए यह object कौन सा है rectangle shape देखो equal side से और यह equal side से इस तरह से rectangle shape है हैना तो इसको इस से match करेंगे okay तो इस तरह से आज बच्छो आपने shifts, shifts के बारे में अच्छे से पड़ा, time, clock के बारे में आपने time और clock के बारे में दंग से पड़ा, इसके अलावा मैंने आज आपको currency और note के बारे में, coins और note जो currency है, हमारी Indian currency इसके बारे में भी आज आपको बताया बच्छो, तो three topics आज मैंने complete के बच्छो, क्योंकि ये topics बहुत छोटे छोटे थे ना, इस वज़े से मैंने एक की साथ इनको complete के, तो आज एक तो currency, note, coins ये हमने पड़ा है, उसके अलावा time, clock और time जो होता है ये, और साथ में हमने shapes, ये तीनो topics आज हमने complete के हैं, ओके, आप भी अपनी workbook में ये पुरा यहां तक last तक complete करने क vision करेंगे, fine, thank you